आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Complexity goes on increasing as we move from lower level to higher level of organization. यहाँ पूछा गया है कि जो कॉम्प्लेक्सिटी होता है बिटवीन अ बॉडी या फिर हम कह सकते हैं कि विद इन एन ऑर्गेनिज्म, वो क्या होता है कि कॉम्प्लेक्सिटी हायर एंड हायर होता रहता है। ये स्टेटमेंट जो है ये करेक्ट है या फॉल्स है? तो बेसिकली अगर देखा जाए तो किसी भी बॉडी का जो स्टार्टिंग पॉइंट होता है वो होता है सेल, जिसको कि हम लोग basic यूनिट ऑफ लाइफ के नाम से जानते हैं। और ये सेल जो है ये पर्टिकुलरली हर एक ऑर्गेनेली को अपने अंदर रखता है और इसी वजह से सेल को क्या बोला जाता है कि ये बॉडी का एक फंक्शनल और साथ में एक स्ट्रक्चरल यूनिट है और इसी वजह से ये बॉडी के स्ट्रक्चर और फंक्शंस को मेंटेन करता हुआ दिखाई देता है। अब एक बॉडी में सेल जो है वो एग्रीगेट करता है और एग्रीगेट करके फॉर्म क्या करता है कि ये फॉर्म करता है टिश्यूज को और ये टिश्यूज फिर एग्रीगेट करता है, ग्रुप ऑफ टिश्यूज बनता है जो कि ऑर्गन्स को फॉर्म करते हैं। तो अगर देखा जाए तो सेल जो है ये एक सिंगल यूनिट था, फिर यहाँ पे मल्टीपल यूनिट होके यहाँ पे फॉर्म हुआ टिश्यू जो कि मोर कॉम्प्लेक्स फॉर्म है। उसके बाद ऑर्गन्स जो है वो यहाँ पे टिश्यू मल्टीप्लाई होके फॉर्म हुआ जो कि हायर है और फिर ऑर्गन्स को लेके यहाँ पे परफॉर्म हुआ जो ऑर्गन सिस्टम है और ये ऑर्गन सिस्टम अल्टीमेटली फॉर्म करता है बॉडी को। तो इसी हिसाब से अगर हम लोग देखें यहाँ पे तो जो ARGANISATION है वो लोअर से हायर लेवल ऐसे अप अप जाने वाले होते हैं, जिसके लिए ये पता चलता है कि जितना हम आगे बढ़ते रहते हैं उतना complexity with in the organisms भी इंक्रीज होता हुआ दिखाई देता है। और इसी हिसाब से ये स्टेटमेंट जो है वो बिल्कुल ट्रू स्टेटमेंट हो जाता है और इसी को हम यहाँ पे नोट कर लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।